गोविन नगर छेत में चल रहा हुक्के का व्यापार युवाओं को नसे का आदी बनाने का व्यापार आखिर किसके स्वन्द छण में फलफूल रहा है गोविन नगर के सास्ती चौक चौराहे से चंद कदम की दूरी पर हाउस ओफ होविट नाम से चल रहा है हुक्कावार फर्स्ट पूट के नाम पर अवैद रूप से चलाया जा रहा है हुक्के का गोरक कारोबार इस हुक्के में प्रदिन सो से डेर सो युवा यहां आते हैं हुक्कावी ने यहां हुक्के के सास्त अनमेरिट कपल्स को केविन भी उपलफ दकराये जाता है स्कूल वा कॉलेज की लड़कियां यहां आपको अलग-अलग अंदाज में डांस करतो ही अक्सर दिखेंगी अब बड़ा सवाल ये बनता है कि आज के नव युवा यूतियों के भविस के साथ खिलवाड का कार उनको नसे कादी आकिर किसकी पनाहा में किया जा रहा है वहीं जब हमारे संबाध्दाता ने हुक्के के मैनेजर अरजून से इस बाबत जानकारी लेनी चाही तो पहले तो मैनेजर अरजून ने अपने मालिक का नाम लेने से मना कर दिया फिर बोलने लगा कि तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे क्योंकि थाने और चौकी में हर महीने सुविदा सुलके के रूप में मोटी गटी जाती है इतिनों दिनों से ये हुका फलफूल रहा है आकिर शेत्रिय चौकी या थाने को भनक क्यों नहीं यदि भनक है तो कोई कारवाही क्यों नहीं क्या थाने चौकी में भी इन उभरते देश के भविस के साथ चंद रूपियों का सौदा कर लिया गया है हुका मालिकों से अब देखना ये है कि सास्त्रि चौक के इस हुक के बार हाउस ओफ हौविट में कारवाही होती भी है या जिस तरह से मैनेजर मोटी रकम की बात कर रहा है उसमें कहीं दब के रह जाती है कब तक यूँ ही देश के भविस को नसे का आदी करता रहेगा कानपूर का ये हुक का बार कानपूर ब्यूरो रिपोर्ट